हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे आपकी इंवस्टिंग जरनी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी तो फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले हैं पॉली फ्लैक्स कॉर्परेशन स्टॉक के बारे में और इसका टेक्निकल एनलेसिस करने वाले है अगर आप चेनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूली हूं थे दो भूप बनाया थैंगे कमगा डबल डौ बनाया थे उसके बास कड़ डबल टॉप बनाया था यहां पर तो यह जब से टॉप में डबल टॉप बना उसके बाद भारी गियावट बनाया ज़िए को मिली है वहां चेह से लगतार नीच बग एक तिहाई स्टॉक रहे चुका है लेकिन अभी क्या स्थिति इस स्टॉक में हो सकती है खरीदारी करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए उसके बारे में हम डिसकस करते हैं तो स्टॉक में आप अगर यहां पर एक नजर डालें तो स्टॉक ने 2ोच बनाया है अब यह सपर्ट जो है एहम हो जाता है हमारे लिए क्योंकि इस support की बहुत value है, यहां से stock फिर से support पर आएगा, यहां से bounce back किया, तो फिर आपको बड़े level इस stock में देखने को मिल सकते हैं, यहां ब्रेक डाउन हुआ तो फिर stock नीचे जाने वाला है, ठीक है, तो अब आपको यहां पर wait करना है थोड़ा, जब तक stock में कोई positive sentiment नहीं मिलता है, यहां से stock, एक मैं trend line भी draw कर देता हूँ, यह जो trend line यहां से भी चल रहे हैं लगता है, यह भी एक एहम भूमी का निभाने वाली है, ठीक है, तो stock support लेगा, और फिर यहां से bounce back करेगा, और आपको पता है, जिस दिन bounce back करेगा, कोई बड़ा moment देखने को मिलेगा stock में, ठीक है, तो अगर मैं target की बात करता हूँ, तो friends stock में जो target मिलने वाला है, वो आपके लिए first target रहेगा, 1220 रुपे का, ठीक है, 1220 का रहेगा, उसके बाद आगे भी targets है, बड़े targets है, 1300, 1500 तक का देखने को मिल सकता है, लेकिन अभी थ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को रादे रादे, राम राम